हर एक कंट्री के पास अपना एक स्पेसिफिक करंसी सिंबल होता है और इंडिया का ये फेमस इंडियन रुपी साइन तो हम सभी जानते हैं लेकिन क्या हम इसके बनने के पीछे की कहानी को जानते हैं? चलिए देखते हैं यानि कि 2010 से पहले हमारे पास कोई करेंसी सिंबल नहीं था इंडियन रुपी को रेप्रेजेंट करने के लिए और खास बात ये है कि इंडियन गव्मेंट ने एक ओपन कॉंपेटिशन रखा और इसी कॉंटेस्ट को जीता उदेख कुमार ये सिंबल देवनागरी लेटर र और रोमन लेटर आर का मिक्सचर है इसके उपर जो दो पारलल होरिजोंटल लाइन से वो इंडियन फ्लाग को रेप्रेजेंट करती है और साथी साथ इकुल टो साइन को दर्शाती है कैसे एक छोटी सी छोटी सिंबल के पीछे इतना लॉजिक होता है है ना मज़ेदार फॉलो फॉन मोर